चातरों को गयलो सरकार का तौफा, राजस्थान में गयलो सरकार उन बच्चों को सौगात दे रही है जो पढ़ने में अच्छे हैं लेकिन आर्थिक संकट के चलते उच्च्छा हासिल नहीं कर पाते तो ऐसे गरीब बच्चों को सरकार मुख्यमंतरी उच्चुसुक्षा चात्रविती योजना का तौफा देने जा रही है। देखे इस पर एक खास रिपॉर्ट सुना है गरीबों की आखों में ख्वाब तो आते हैं लेकिन ठेहरते नहीं हैं आखों की कोर पर ठेहरते ख्वाब नीद में तूट जाते हैं गरीबी स्कूल का तसवर तो करती है लेकिन पैसों की कमी उनके पैरों में मजबूरी की रसी बांदेती है लेकिन मुख्यमंतरी अ शोक गहलोत ने गरीबी के पैरों में बंधी मजबूरियों की बेडियों को खोल दिया है। शोक गहलोत सरकार सालाना पांच हजार और दियांग बच्चों को सालाना दस हजार की स्कॉलर्शिप देगी। शोक प्रमाण पत्र में 40 फीसदी दिव्यांगता होनी अनिवार है। सरकार दोवारा दी जारी विविन चात्रवर्थियां जो सरकारी स्कॉलों में पढ़ने वाले हजारों लाखों विद्यार्थियों के लिए वरदान सीद हो रहे हैं। हम समय समय पर सभी विद्यार्थियों का इन चात्रवर्थियों को लाब देने की कोशिश भी कर रहे हैं और बता भी रहे हैं। कि वो इस परकार की चात्रवर्थियों के लिए। कि आर्थिक तंगी से चुटकारा मिले। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की ये योजना उन बच्चों के लिए किसी वरदान से कम नहीं जो पढ़ लिखकर जिंदगी में कुछ कर गुजरने का होसला रखते हैं। लेकिन गरीबी उन्हें आगे बढ़ने से रोकती रहती है। ऐसे बच्चों की तरक्टी का रास्ता मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की मुख्यमंत्री स्कॉलर्शिप योजना खोल देगी। सुशान पारीक, Z.Media, जैपुर।